नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैंने बनाए चने दाल वाले करेले, जो खाने बहुत ही टेस्टी और बनाना बहुत ही आसान है। यहाँ मैंने लिए दो बड़ी प्याज, एक छोटा टुकड़ा अदरक का, सात आठ कले लहसुन की, इनको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। यहाँ मैंने आधी कटोरी चने की दाल भिगोई है। यहाँ मैंने करेले लिए हैं, इनको मैंने धो लिया है, इनको काट लें। या मैंने गोलाकार में काटा है करेलों को। अगर इनके बीज पके हैं तो इनको बाहर निकाल लें। सारे करेलों को ऐसे ही काट लें, पके बीजों को बाहर निकालते जाएँ। अब कढ़ाई में डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल के, तेल को गरम कर लें। अब डालेंगे एक बड़ा चम्मच सौंफ का, कुटी हुई सौंफ और प्याज प्याज, लहसुन, अदरक कटे हुए, उसको भून लें। प्याज भून चुकी है। अब इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर आधा छोटा चम्मच, दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च। इनको मिक्स कर लें। अब इसमें डालेंगे चने की दाल। चने की दाल को धो लें, उसको डाल दें इसमें। अब इसको भी एक मिनट के लिए भून लें मसाले के साथ। अब चने की दाल हमारी भुन चुकी है, भुनकर तैयार है। इसमें डालेंगे कटे हुए करेले और नमक स्वाद के अनुसार। सारी सब्ज़ी को अच्छी तरह मिक्स कर लें। जब सारी सब्ज़ी मिक्स हो जाए तो इसे ढककर पकने के लिए रख दें और बीच बीच में सब्ज़ी को चलाते रहें। मिक्स कर दें सब्ज़ी को सारी, जिससे हमारी सब्ज़ी नीचे से जले नहीं। अब इसको फिर दोबारा ढकने, ढककर पकाएँ। कुछ देर के बाद फिर देखें सब्ज़ी हमारी पकी कि नहीं। अब हमारी सब्ज़ी को दोबारा चेक करेंगे। सब्ज़ी हमारी बन गई है। सब्ज़ी को अच्छी तरह मिक्स कर लें।